Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे chapter 5 के कुछ और टॉपिक्स को, जो कि हमारा File Handling। तो इस चैप्टर में हम File Handling को डिस्कस कर रहे हैं कि फाइल्स क्या होती हैं और उनको किस तरीके से क्रिएट करते हैं Python प्रोग्राम की हेल्प से। तो ये चैप्टर का पार्ट 2 है, इससे पहले मैं पार्ट 1 बना चुका हूँ। अगर आप लोगों ने पार्ट 1 वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना, उस वीडियो को जो है मैंने इस चैप्टर की प्लेलिस्ट में डाल दिया है और class 12 की जो प्लेलिस्ट है उसमें भी डाल दिया है, तो वहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के कुछ और टॉपिक्स को। तो देखिए, लास्ट वीडियो को हमने यहाँ पे एंड करा था, हम डिस्कस करने वाले थे कि किस तरीके से हम text file में डेटा को राइट करते हैं, मतलब कि जो Python प्रोग्राम होता है हमारा, उसकी हेल्प से किस तरीके से हम text file में डेटा को राइट कर सकते हैं कि जो भी आपका प्रोग्राम चले और जो भी प्रोग्राम में आप डेटा एंटर करें वो आपका text file में स्टोर हो जाए। तो इस काम को किस तरीके से करेंगे, चलिए समझ लेते हैं। तो देखिए, फाइल में डेटा को राइट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, फाइल को ओपन करना पड़ेगा। और फाइल को कैसे ओपन करते हैं ये चीज़ मैं आपको लास्ट वीडियो में समझा चुका हूँ। तो सबसे पहले आपको फाइल को ओपन कर लेना है राइट मोड में या फिर अपेंड मोड में। तो अगर आप ओपन करते हैं अपनी फाइल को राइट मोड में और जो फाइल है वो आपकी ऑलरेडी बनी हुई है, उसके अंदर कुछ डेटा है, तो उस केस में क्या होगा, जो डेटा होगा आपका, जो भी न्यू डेटा आप एंटर करेंगे वो आपका एंटर हो जाएगा, लेकिन जो पुराना डेटा होगा वो आपका इरेज हो जाएगा। ये होता है हमारा राइट मोड में। और अगर आपकी फाइल बनी हुई नहीं होगी तो वो आपकी क्रिएट हो जाएगी। ये चीज़ मैं आपको लास्ट वीडियो में भी समझा चुका हूँ। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप ओपन करते हैं अपेंड मोड में, तो अपेंड मोड में क्या होगा, फाइल आपकी ओपन हो जाएगी और फाइल के अंदर जो कंटेंट होगा वो आपका इरेज नहीं होगा, उसके आगे से जो है उसमें ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके जो है सबसे पहले आपको फाइल में डेटा को राइट करने के लिए उसको ओपन करना पड़ेगा, चाहे आप राइट मोड में करें चाहे आप अपेंड मोड में करें, वो आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं कि आपको डेटा राइट करना है उस पर, मतलब कि जो पुराना डेटा उसको डिलीट करना चाहते हैं या उसी डेटा के आगे से आपको और नया डेटा ऐड करना है। तो इस तरीके से आपको अपनी रिक्वायरमेंट देख लेनी है। तो सबसे पहले आप फाइल को ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद जो है हम फाइल पर राइट ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो राइट ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए Python में होते हैं दो मेथड। कौन-कौन से मेथड हैं, पहला है राइट और सेकंड है Writelines। इनकी हेल्प से जो है आप डेटा को राइट कर सकते हैं। तो राइट मेथड जो होता है वो सिंगल स्ट्रिंग को राइट करने के लिए होता है और जो Writelines method है ये आपके स्ट्रिंग के सीक्वेंस को राइट करने के लिए यूज होता है। तो चलिए इन दोनों मेथड को वन बाय वन डिस्कस करते हैं और देखते हैं इन दोनों मेथड से किस तरीके से हम फाइल में डेटा को राइट करेंगे। तो पहले बात करते हैं राइट मेथड की, कि राइट मेथड की हेल्प से हम किस तरीके से डेटा को राइट करेंगे। तो राइट मेथड जो है वो स्ट्रिंग को एज एन आर्ग्यूमेंट लेता है और उसको जो है राइट कर देता है text file में। और राइट मेथड में जो है आप जब भी स्ट्रिंग पास करते हैं तो आपको जो है न्यू लाइन करेक्टर को डिफाइन करना पड़ेगा, मतलब कि जो आपका बैकवर्ड स्लैश एन होता है इसको आपको डिफाइन करना पड़ेगा हर लाइन के बाद में। जैसे ही आपकी लाइन एंड हो जाएगी तो उसके एंड को इंडिकेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बैकवर्ड स्लैश एन लगाना पड़ेगा, वरना क्या होगा, जो आपकी लाइन होगी वो नेक्स्ट लाइन में मूव नहीं होगी। इस तरीके से जो आपको हर लाइन के बाद में बैकवर्ड स्लैश एन यहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो चलिए इसको और क्लियरली प्रोग्राम की हेल्प से समझते हैं।
देखिए ये रहा हमारा प्रोग्राम। तो देखिए इस प्रोग्राम में मैंने करा क्या है, यहाँ पे सबसे पहले मैंने फाइल को ओपन करा है और फाइल को ओपन करने के लिए क्या करा है, मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल ले लिया है और ओपन फंक्शन की हेल्प से यहाँ पे फाइल को ओपन कर लिया है। और कौन से मोड में करा है, मैंने करा है राइट मोड में, मतलब कि मैं फाइल में राइट करना चाहता हूँ, जो पुराना डेटा है उसको मैं डिलीट करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ न्यू डेटा को ऐड करना। तो जिस फाइल को मैं ओपन कर रहा हूँ उसका नेम है माई फाइल और कैसी फाइल है, text file है। तो यहाँ पे इस तरीके से मैंने डबल कोट में लिख दिया है my file dot T X T और यहाँ पे मैंने डब्ल्यू लिख दिया है क्योंकि मैं इसे राइट मोड में एक्सेस कर रहा हूँ। तो इस तरीके से हमारी फाइल ओपन हो जाएगी और फाइल ऑब्जेक्ट कहाँ चला जाएगा, इस वाले वेरिएबल में, जो माई ऑब्जेक्ट के नाम से मैंने वेरिएबल लिया है यहाँ पे चला जाएगा हमारा फाइल ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे वेरिएबल का नाम आप कुछ भी रख सकते हो, तो आप कह सकते हो ये क्या हो गया हमारा एक तरीके से फाइल ऑब्जेक्ट हो गया। अब इतना करने के बाद में देखिए मैंने क्या लिखा है, यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है हमारा फाइल ऑब्जेक्ट, उसकी हेल्प से ही हम डेटा को डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने लिखा है फाइल ऑब्जेक्ट का नेम। यहाँ पे जो भी आपका वेरिएबल होगा, मतलब जो भी फाइल ऑब्जेक्ट होगा यहाँ पे, जिस वेरिएबल में भी यहाँ पे फाइल ऑब्जेक्ट आ रहा होगा उसी को आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो मैंने लिख दिया है माई ऑब्जेक्ट और फिर लिखा है डॉट राइट। अब मैं राइट मेथड की हेल्प से यहाँ पर डेटा को डाल रहा हूँ। तो फाइल ऑब्जेक्ट का यूज़ कर रहा हूँ और राइट मेथड का यूज़ कर रहा हूँ डेटा को डालने के लिए। तो इस राइट मेथड के अंदर मैंने देखिए एक स्ट्रिंग पास कर दिया है, hello welcome to Python programming, now you are learning about files. इस तरीके से मैंने एक लाइन यहाँ पे पूरी लिख दी है। तो ये लाइन क्या है, एक पूरी स्ट्रिंग है। इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक पूरी स्ट्रिंग पास कर दिया और लास्ट में देखिए मैंने यहाँ पे बैकवर्ड स्लैश एन लगा दिया। मैंने आपको बताया था कि इसमें जो है आपको लाइन के एंडिंग को इंडिकेट करने के लिए बैकवर्ड स्लैश एन लगाना पड़ता है, तो इसलिए यहाँ पे मैंने लगा दिया बैकवर्ड स्लैश एन कि ये लाइन मेरी यहाँ पे एंड हो गई है। इसके बाद में यहाँ पे मैंने सेम चीज़ करी है, दोबारा से मैंने ऑब्जेक्ट को लिया है और राइट मेथड का यूज़ करते हुए एक और लाइन यहाँ पे राइट कर दिया और इसकी भी लाइन के एंड में मैंने लिख दिया है बैकवर्ड स्लैश एन। तो यहाँ पे भी हमारी क्या होगी, लाइन इस तरीके से एंड हो जाएगी। और लास्ट में देखिए मैंने फाइल को क्लोज कर दिया है। तो फाइल भी हमारी किससे क्लोज होती है, जो भी ऑब्जेक्ट यहाँ पर रहता है उसके साथ ही क्लोज होती है, मतलब कि क्लोज मेथड को हम यहाँ पे लगा देते हैं उस ऑब्जेक्ट के साथ में। इस तरीके से मैंने फाइल को क्लोज कर दिया है। तो अब क्या होगा, जैसे हम इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो आपका आउटपुट में कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि हमने डेटा को राइट करा है, आउटपुट में हमें कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, बस आपको ब्लैंक स्क्रीन देखने को मिलेगी, मतलब कोई एरर नहीं मिलेगा। बस क्या है, वहाँ पे आपको ब्लैंक स्क्रीन देखने को मिलेगी क्योंकि आपका डेटा सक्सेसफुली राइट हो चुका है। किस पे, जो माई फाइल के नेम से text file है उस पर हमारा डेटा राइट हो चुका है। तो जैसे ही प्रोग्राम रन होगा आउटपुट में आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपकी एक न्यू फाइल क्रिएट हो जाएगी। किस नाम से होगी, my file dot T X T के नाम से एक न्यू फाइल क्रिएट हो जाएगी। और ये फाइल कहाँ पे क्रिएट होगी, जहाँ पे भी आपका प्रोग्राम सेव किया हुआ होगा वहाँ पे ये फाइल आपकी क्रिएट हो जाएगी। अगर आप यहाँ पे लोकेशन देते हैं, मतलब कि पाथ डिफाइन कर देते हैं कि ये फाइल जो है कहाँ पे क्रिएट हो, तो फिर ये फाइल जो है उस लोकेशन पे क्रिएट हो जाएगी। अगर आपकी ये फाइल ऑलरेडी बनी हुई होगी तो वहाँ पे न्यू फाइल क्रिएट नहीं होगी। उस केस में क्या होगा, जो डेटा होगा इस फाइल के अंदर वो आपका हट जाएगा और जो डेटा हमने यहाँ पे डाला है वो ऐड हो जाएगा। तो क्या डेटा आएगा इस फाइल के अंदर, देखिए इस तरीके से हमारा डेटा इसमें ऐड हो जाएगा।
इस फाइल में हमें देखने को मिलेगा hello welcome to Python programming, now you are learning about file. एक लाइन आपको इस तरीके से मिलेगी और सेकंड लाइन मिलेगी आपको now you are learning about files. इस तरीके से दो लाइन आपको देखने को मिल जाएंगी text file में। अब अगर देखिए फर्स्ट लाइन के बाद में अगर मैं यहाँ पे एंड में बैकवर्ड स्लैश एन लगाऊं तो क्या होगा, ये हमारी पूरी एक ही लाइन बन जाएगी, मतलब कि ये वाली लाइन भी इसी में ऐड हो जाएगी। तो इसीलिए जब लाइन आपकी एंड हो जाती है तो उसके एंड में आपको बैकवर्ड स्लैश लगाना पड़ता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे इंडिकेट करना पड़ता है। तो चलिए मैं इसको आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे करते हैं, तो उस कोड को जो है मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। मैंने कॉपी कर लिया वहाँ से, मैंने देखिए यहाँ पे पेस्ट कर दिया, इस तरीके से यहाँ पे आ गया है। मैं इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर देता हूँ जिससे कि आपको प्रॉपर तरीके से दिख पाए। ठीक है, यहाँ पे देखिए लाइन जो है हमारी थोड़ी सी अंदर जा रही है, तो आप लोग समझ जाना। अब इस प्रोग्राम को जो है मैं सेव कर देता हूँ। तो मैं जाता हूँ सेव एज पे और यहाँ पे इसको सेव करता हूँ। मैं डेस्कटॉप पे जो मैंने फोल्डर बनाया था File Handling के नाम से, इसमें सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पे दे देता हूँ मैं नाम इसका, मान लीजिए वन। ठीक है, मैंने वन लिख दिया यहाँ पे, तो वन के नाम से मैं इसको सेव कर रहा हूँ, सेव कर देता हूँ। अब देखिए पहले मैं उस फोल्डर को ओपन करके दिखा देता हूँ कि उसके अंदर इस नाम से फाइल है या नहीं है। पहले चेक कर लेते हैं हम उस फोल्डर को। ये देखिए डेस्कटॉप पे आ गया हूँ, तो ये रहा हमारा फोल्डर, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ये मैंने इसको ओपन कर लिया। तो यहाँ पे देखिए my file के नाम से ऑलरेडी हमारी एक फाइल बनी हुई है। तो चेक कर लेते हैं इसके अंदर डेटा क्या है। देखिए इसके अंदर ये डेटा है, hello you are learning Python, Python is one of the most use programming language. ये हमारा डेटा इसके अंदर है। अब देखिए मैं रन करूंगा तो ये डेटा हमारा डिलीट हो जाएगा और जो डेटा हमने वहाँ पे राइट कराया वो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसको मैं क्लोज कर देता हूँ और अब जाके जो है मैं Python प्रोग्राम को रन करता हूँ। तो यहाँ पे जो है इस प्रोग्राम को मैं रन कर देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे रन कर दिया है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए आउटपुट में कुछ भी आपको देखने को नहीं मिला है, यहाँ पे कोई मैसेज नहीं आया। अगर आप चाहो तो यहाँ पे एक प्रिंट मैसेज दे सकते हो कि जैसी आपकी फाइल राइट हो जाए तो लिख के आ जाए your file has been written successfully. इस तरीके से चाहो तो आप मैसेज यहाँ पे दे सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे कोई भी मैसेज नहीं दिया है। अब वापस चलते हैं उसी फोल्डर में और चेक करते हैं फाइल को कि उसके अंदर ये डेटा हमने डाला था वो आया या नहीं आया। देखिए मैं चेक करता हूँ, यहाँ पे आ गए हैं हम, फाइल को ओपन कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो फाइल है उसमें डेटा चेंज हो गया है। जो हमने डेटा Python प्रोग्राम में दिया था वो यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरीके से जो हम फाइल में डेटा को डाल सकते हैं। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे अगर मेरी फाइल क्रिएट की हुई ऑलरेडी ना हो, मान लीजिए मैं इस फाइल को डिलीट कर दूँ, देखिए मैं यहाँ से फाइल को डिलीट कर देता हूँ और अब मैं अगर प्रोग्राम को रन करता हूँ, देखिए यहाँ पे प्रोग्राम को रन करता हूँ तो क्या होगा, एक न्यू फाइल क्रिएट हो जाएगी। देखिए मैं रन करता हूँ, देखिए यहाँ पे रन हो गया है और यहाँ पे देखिए कोई एरर नहीं आया, इसका मतलब हमारा डेटा राइट हो गया है। चलिए चलते हैं फोल्डर में वापस। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं मैंने फाइल डिलीट कर दी थी लेकिन फिर से दोबारा से फाइल हमारी बन गई है और इसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर देखिए डेटा देखने को मिल जाएगा। ये डेटा जो हमारा देखिए आ रहा है, दो लाइन हमने लिखी थी तो दो लाइन यहाँ पे आ रही हैं। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से जो आप राइट मेथड का यूज़ करके फाइल में डेटा को राइट कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें कि डेटा को अगर हम यूजर से राइट कराना चाहते हैं, देखिए अभी हमने क्या करा था, जो हमारा प्रोग्राम था वहीं पे हमने डेटा राइट करने के लिए राइट मेथड को यूज़ करा था, लेकिन हम चाहते हैं कि जब प्रोग्राम रन हो उस टाइम पे डेटा एंटर करा जाए और जो भी डेटा एंटर करा जाए वो हमारा फाइल में राइट हो जाए। तो इस काम को किस तरीके से करेंगे चलिए समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये रहा हमारा प्रोग्राम इस काम को करने के लिए। तो देखिए इस प्रोग्राम को समझिए। इस प्रोग्राम में मैंने क्या करा है, यहाँ पे सबसे पहले फाइल को ओपन करा है और कौन सी फाइल को ओपन करा है, यहाँ पे ओपन करा है मैंने student dot T X T file को। मतलब कि स्टूडेंट के नाम से एक फाइल है जो कि text file है, इसको जो है मैं राइट मोड में ओपन कर रहा हूँ। तो क्या होगा, ये फाइल अगर आपकी ऑलरेडी बनी हुई होगी तब तो वही ओपन हो जाएगी, और अगर बनी हुई नहीं होगी तो हमारी न्यू फाइल क्रिएट हो जाएगी इस नाम से। तो यहाँ पे देखिए फाइल वन के नाम से वेरिएबल ले लिया है, तो हमारा जो फाइल ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। तो फाइल वन एक तरीके से क्या हो गया, हमारा फाइल ऑब्जेक्ट हो गया। अब देखिए इसके बाद में मैंने क्या करा है, यहाँ पे फॉर लूप लगाया है और फॉर लूप में रेंज दी है फॉर I in range five. तो यहाँ पे जो है हमारी रेंज क्या बनेगी, यहाँ पे बनेगी जीरो कॉमा फोर। यहाँ पे अगर हम इस तरीके से लिख देते हैं तो ये चीज़ आपको पता होगी, फॉर लूप में आपको समझाई थी क्या होती है, हमारी रेंज बन जाती है जीरो कॉमा फोर। मतलब कि जो भी नंबर दे रखा होता है वहाँ तक हमारी रेंज बन जाती है, मतलब उससे एक कम तक रेंज बनती है। तो यहाँ पे हमारी जो रेंज बन गई है जीरो कॉमा फोर। तो हमारा लूप कितनी बार चलेगा, टोटल चलेगा फाइव टाइम। मतलब कि यहाँ पे हमारा जो लूप है ये वाला, ये फाइव टाइम चलने वाला है। तो इस लूप के अंदर जो भी कोड है वो हमारा फाइव टाइम एग्जीक्यूट होगा। तो इस लूप के अंदर देखिए ये कोड है, मतलब दो लाइन है यहाँ पे कोड की, ये दोनों लाइन आपकी फाइव टाइम एग्जीक्यूट होंगी। तो यहाँ पे देखिए जब फर्स्ट टाइम ये लूप चलेगा तो फर्स्ट टाइम के लूप के चलने पे मैंने क्या करा है, यहाँ पे नेम नाम से एक वेरिएबल लिया है और इसके अंदर बोला है यूजर से एक नेम एंटर करो। तो यूजर कोई भी नेम एंटर करेगा वो कहाँ चला जाएगा, नेम वाले वेरिएबल में चला जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो भी नेम वाले वेरिएबल में नेम एंटर करेगा यूजर, उसको मैंने यहाँ पे क्या कर दिया है, फाइल में राइट कर दिया है। मतलब राइट मेथड का यूज करके मैंने क्या करा है, स्टूडेंट वाली फाइल पे राइट कर दिया है उस नेम को, क्योंकि फाइल वन जो है वो हमारा फाइल का ऑब्जेक्ट है और उसके साथ हम यूज कर रहे हैं राइट मेथड, और राइट मेथड में हमने दे दिया है नेम, तो नेम को राइट कर देगा ये स्टूडेंट वाली फाइल में। तो हमारा पहला नेम जो भी एंटर करेगा यूजर वो कहाँ राइट हो जाएगा, स्टूडेंट वाली फाइल में हो जाएगा। इसके बाद में ये लूप जो है हमारा सेकंड टाइम चलेगा। तो इसी तरीके से सेकंड टाइम यूजर क्या करेगा, सेकंड नेम एंटर करेगा और सेकंड नेम जो भी होगा वो भी हमारा राइट हो जाएगा फाइल में। इसी तरीके से लूप थर्ड टाइम चलेगा तो थर्ड नेम एंटर करेगा, थर्ड वाला भी राइट हो जाएगा। फोर्थ टाइम चलेगा ये लूप तो यहाँ पे फिर से नेम एंटर कर देगा, वो नेम भी हमारा राइट हो जाएगा फाइल में। और इसी तरीके से हमारा ये लूप जो है फिफ्थ टाइम चलेगा तो यहाँ पे क्या होगा, एक नेम और एंटर कर देगा यूजर तो वो भी हमारा राइट हो जाएगा कहाँ पे, स्टूडेंट वाली फाइल में। इस तरीके से जो हमारा हर बार राइट होता चला जाएगा नेम, मतलब कि यहाँ जो वेरिएबल है उसके अंदर जो भी नेम आएगा वो हमारा राइट हो रहा है हर बार। तो टोटल फाइव टाइम यहाँ पे नेम एंटर किया जाएगा और टोटल फाइव टाइम क्या होगा, हमारा राइट ऑपरेशन परफॉर्म होगा राइट मेथड की हेल्प से। इसके बाद हमारा ये लूप क्लोज हो जाएगा और लूप जैसे क्लोज होगा तो यहाँ पे फाइव नेम एंटर हो जाएंगे। कहाँ पे एंटर होंगे, स्टूडेंट वाली फाइल में एंटर हो जाएंगे। इसके बाद देखिए मैंने फाइल को क्लोज कर दिया तो फाइल हमारी क्लोज हो जाएगी। तो जैसे इस प्रोग्राम को हम रन करेंगे तो आउटपुट हमें किस तरीके से मिलेगा, यहाँ पे इस तरीके से आउटपुट आएगा। तो हर बार में हम एक नेम एंटर कर देंगे, जैसे कि यहाँ सचिन कर दिया, सेकंड टाइम में नेहा कर दिया, थर्ड टाइम में विजय कर दिया, फोर्थ टाइम में अभय कर दिया एंड फिफ्थ टाइम में स्नेहा कर दिया। इस तरीके से इस प्रोग्राम के चलने पे हम फाइव नेम एंटर कर देंगे। तो ये पांचों नेम कहाँ चले जाएंगे, ये चले जाएंगे हमारे स्टूडेंट डॉट टी वाली फाइल में। इस फाइल के अंदर हमारे ये पांचों नेम स्टोर हो जाएंगे और किस तरीके से स्टोर होंगे ये जो हमारे इस सीक्वेंस में स्टोर होंगे। देखिए पहले सचिन आएगा, नेहा आएगा, विजय आएगा, अभय आएगा एंड स्नेहा आएगा। मतलब इस तरीके से नेम जो हमारे text file में प्लेस हो जाएंगे। अब इस तरीके से क्यों आएंगे, मतलब कि यहाँ पे कोई स्पेस या फिर नेक्स्ट लाइन में क्यों नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे देखिए इसलिए आ रहे हैं। मैंने आपको बताया था जब भी आप राइट मेथड का यूज़ करते हैं तो राइट मेथड में आप जो स्ट्रिंग पास करते हैं उसके साथ में आपको लाइन के एंड में बैकवर्ड स्लैश एन लगाना पड़ता है। तो यहाँ पे हमने कोई बैकवर्ड स्लैश एन का यूज़ नहीं करा है, इसीलिए हमारा डेटा जो है फाइल में इस तरीके से स्टोर हो रहा है। तो अगर आप चाहते हैं इसको नेक्स्ट लाइन में लेना तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, इस कोड में थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। देखिए आप कोड इस तरीके से लिखेंगे, बस आपको करना क्या होगा, यहाँ पे राइट मेथड को जो है एक बार और लिखना पड़ेगा और उसके अंदर जो है आपको बैकवर्ड स्लैश एन देना पड़ेगा। मतलब कि एक बार जब डेटा राइट हो तो उसके बाद में बैकवर्ड स्लैश एन भी राइट वहाँ पे हो जाए, मतलब कि नेक्स्ट लाइन वहाँ पे आ जाए। तो जब भी नेक्स्ट टाइम लूप चलेगा उससे पहले आपका कर्सर कहाँ पहुँच जाएगा, नेक्स्ट लाइन में पहुँच जाएगा। तो इसीलिए नेक्स्ट टाइम में डेटा जो है आपका नेक्स्ट लाइन में राइट होगा। इस तरीके से आप कोड लिख देंगे, बाकी सारी चीज़ें सेम ही रहेंगी। यहाँ पे देखिए नेम मैंने यहाँ पे एंटर कर दी है, तो फाइल में जो है इस बार डेटा इस तरीके से स्टोर होगा। अगर आप चाहो तो यहाँ पे पूरी पूरी लाइन दे सकते हो, मैंने यहाँ पे सिर्फ नेम लिखे हैं, आप चाहो तो पूरी पूरी लाइन टाइप कर सकते हो, तो वो पूरी पूरी लाइन यहाँ पे स्टोर हो जाएंगी। तो चलिए इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे करते हैं, तो उस कोड को जो है मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब जो है मैं इसको सेव कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे जाता हूँ सेव एज पे और उसी फोल्डर में सेव कर देता हूँ। इसका नेम दे देता हूँ मैं, मान लीजिए टू डॉट पी वाई। इस तरीके से मैं इसको सेव कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए हमारा प्रोग्राम सेव हो गया है। अब देखिए यहाँ पे एक बार फोल्डर को ओपन करके देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो फोल्डर है इसके अंदर चेक करते हैं कि student dot T x T के नाम से यहाँ पे फाइल है या नहीं है। तो देखिए यहाँ पे student dot T x T के नाम से फाइल आ रही है। तो इसको एक बार ओपन करके देख लेता हूँ इसके अंदर क्या डेटा है। तो देखिए ये जो फाइल हमारी एम्प्टी है, इसके अंदर कोई भी डेटा नहीं है। तो इसी फाइल को हम ओपन कर रहे हैं। देखिए हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। अब जो मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ, देखिए यहाँ पे रन करता हूँ, तो यहाँ पे देखिए हमसे बोल रहा है एंटर नेम ऑफ स्टूडेंट। तो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, मान लीजिए सचिन। देखिए एंटर कर दिया। इसके बाद मैं लेता हूँ मान लीजिए नेहा। सेकंड टाइम लूप चल गया था, थर्ड टाइम चलेगा। यहाँ पे कर देता हूँ मान लीजिए मोहन। यहाँ पे कर देता हूँ मान लीजिए रोहन, ठीक है। और यहाँ कर देता हूँ मान लीजिए साक्षी, ठीक है। टोटल फाइव टाइम चल गया। अब जो हमारा डेटा है, जो भी हमने यहाँ पे एंटर करा है, वो हमारा फाइल में राइट हो चुका है। देखते हैं फाइल को ओपन करके, यहाँ पे जाते हैं और देखते हैं text file को ओपन करके। ये रही हमारी स्टूडेंट वाली फाइल, इसको मैं कर लेता हूँ ओपन। तो यहाँ पे देखिए हमारा इस तरीके से डेटा प्लेस हो गया है। क्यों हुआ इस तरीके से? क्योंकि वहाँ पे मैंने बैकवर्ड स्लैश एन नहीं लगाया था। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक बार और राइट मेथड यूज़ करूँगा और यहाँ पे दे दूंगा मैं बैकवर्ड स्लैश एन। तो मैं करता हूँ फाइल वन डॉट राइट और यहाँ कर देता हूँ मैं बैकवर्ड स्लैश एन।
ठीक है, इस तरीके से मैंने कर दिया। अब देखिए मैं इसको रन करता हूँ, तो जैसे ही मैं रन करूँगा दोबारा से मुझे डेटा एंटर करना पड़ेगा और ये जो डेटा मैंने एंटर करा था ये हमारा डिलीट हो जाएगा उस फाइल से। जो न्यू डेटा एंटर करेंगे वो हमारा आ जाएगा, क्योंकि हमारी जो फाइल है वो किस मोड में ओपन है, वो राइट मोड में ओपन की हुई है, इसीलिए ऐसा होगा। देखिए रन करता हूँ इसको, तो हमसे नेम मांग रहा है, यहाँ पे एंटर कर देते हैं, फिर से करते हैं। मैं कर लेता हूँ मान लीजिए मोहित, यहाँ पे कर देता हूँ यश, विवेक कर देता हूँ, रोहन अगेन कर देता हूँ एंड सत्यम कर देता हूँ। ठीक है, ये देखिए मैंने यहाँ पे डेटा एंटर कर दिया है। तो अब जो है उस फाइल में ये डेटा आ गया होगा। देखिए ओपन करता हूँ उस फाइल को, मैं यहाँ पे जाता हूँ, ओपन करता हूँ, ये रही हमारी फाइल, इसको ओपन करके देखता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे देखिए हमारा डेटा इस तरीके से आ रहा है। क्यों आ रहा है इस तरीके से? क्योंकि हमने यहाँ पे लगा दिया है बैकवर्ड स्लैश एन, तो इसीलिए जो डेटा है वहाँ पे हमारा नेक्स्ट लाइन में आ गया है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो है आप राइट मेथड का यूज़ करके यूजर से जो है इनपुट ले सकते हैं और उस डेटा को जो है अपनी फाइल में स्टोर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि किस तरीके से हम text file को अपेंड कर सकते हैं। मतलब कि text file के अंदर जो डेटा है उसके आगे से और डेटा अगर हमें ऐड करना हो तो किस तरीके से करेंगे। तो देखिए text file को अपेंड करना बहुत ही सिंपल है। किस तरीके से अपेंड करेंगे? अपेंड करने के लिए आपको करना क्या होगा, बस अपनी फाइल को अपेंड मोड में ओपन करना पड़ेगा। मतलब कि जो ए मोड होता है वो आप लिख देंगे तो आप अपनी text file को अपेंड कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे, देखिए यहाँ पे कोड दिखा देता हूँ। कोड जो है वो हमारा सेम ही है, बस यहाँ पे क्या कर दिया है मैंने, देखिए अपेंड मोड दे दिया है, मतलब कि यहाँ पे ए लिख दिया है जो कि हमारे अपेंड मोड के लिए होता है। तो इस तरीके से जो स्टूडेंट वाली फाइल है उसको हमने अपेंड मोड में ओपन कर लिया है और जो फाइल ऑब्जेक्ट है वो हमारा फाइल वन में ही चला गया है। अब देखिए इससे पहले जो मैंने कोड चलाया था तो उसमें फाइव स्टूडेंट का डेटा एंटर करा था, मतलब कि फाइव स्टूडेंट्स के नेम एंटर करे थे। तो उस फाइल में हमारे फाइव स्टूडेंट्स के नेम एंटर किए हुए हैं। अब मान लीजिए मैं चाहता हूँ उसी फाइल में थ्री और स्टूडेंट्स के नेम को ऐड करना, तो मैंने यहाँ पे देखिए क्या करा है, लूप को थ्री टाइम चला दिया है, मतलब फाइव टाइम हमारा पहले चल गया था, थ्री टाइम अब चला रहे हैं। तो जो हमारी फाइल है उसमें क्या होंगे, टोटल एट नेम एंटर हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो है हमारा ये लूप थ्री टाइम चल जाएगा, बाकी सारी चीज़ें सेम ही हो रही हैं। देखिए यहाँ पे नेम एंटर करवा रहे हैं हम यूजर से और उसके बाद में उसको राइट कर दे रहे हैं, और यहाँ पे जो हम राइट मेथड की हेल्प से बैकवर्ड स्लैश एन को भी डाल रहे हैं। तो इस तरीके से हम यहाँ पे थ्री स्टूडेंट का और डेटा एंटर कर पाएंगे। देखिए सपोज कि हमारा प्रोग्राम चला तो हमने एंटर कर दिया विवेक, ध्रुव कर दिया, फिर हमने मोहित कर दिया। थ्री स्टूडेंट का हमने इस तरीके से नेम एंटर कर दिया। तो जो हमारी स्टूडेंट वाली फाइल होगी, मतलब जो स्टूडेंट डॉट टी एक्स टी हमारी फाइल है उसके अंदर टोटल कितने स्टूडेंट हो जाएंगे, टोटल हो जाएंगे हमारे एट। इस तरीके से हमारे ऐड हो जाएंगे नेम। हमने पहले एंटर कर लिए थे ये नेम और इसके बाद में यहाँ पे थ्री नेम मैंने और ऐड कर दिए, तो टोटल एट नेम वहाँ पे ऐड हो जाएंगे। देखिए मैं इसको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे करते हैं, तो पहले एक बार text file को ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। ये रही हमारी text file, इसको जो है मैं लार्ज आइकन में कर लेता हूँ।
ठीक है, तो text file को इसको ओपन कर देता हूँ मैं पहले। देखिए यहाँ पे जो है फाइव स्टूडेंट्स के नेम आ रहे हैं, तो इसको करेंगे अब हम अपेंड। यहाँ पे करते हैं अपेंड। तो यहाँ पे क्या करूँगा मैं, इस लूप को चला दूंगा मान लीजिए फोर टाइम। मैं फोर और स्टूडेंट्स के नेम एंटर करना चाहता हूँ और यहाँ पे जो है मैं कर दूंगा अपेंड मोड, यहाँ कर दूंगा ए, इस तरीके से लिख दूंगा। बाकी मुझे और कुछ करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। देखिए मैं इसको सेव करता हूँ और इसको रन करता हूँ। तो देखिए हमारा प्रोग्राम चल गया है। यहाँ पे बोल रहा है एंटर नेम ऑफ स्टूडेंट, तो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ मैं नेम, मैं कर देता हूँ अक्षय, मानसी, आदित्य कर देता हूँ एंड नेहा कर देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो फोर स्टूडेंट के नेम यहाँ पे मैंने एंटर कर दिए। अब चेक करते हैं उस फाइल को कि उसमें हमारा डेटा अपेंड हुआ या नहीं हुआ। यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, ये रही हमारी फाइल, इसको ओपन करता हूँ मैं। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं जो हमने डेटा एंटर करा था वो अपेंड हो गया है और जो पुराना डेटा था वो भी हमारा डिलीट नहीं हुआ है, वो हमारा वैसे के वैसे रहा है। उसी के आगे से हमारा न्यू डेटा ऐड हो गया है। अब देखिए अगर आप चाहें तो यहाँ पे जो है पूरी पूरी लाइन भी टाइप कर सकते हैं। मान लीजिए आप जो है स्टूडेंट का नेम एंटर नहीं करवा रहे हो, कुछ भी लाइन एंटर करवा रहे हो। यहाँ पे मैं वेरिएबल का नेम मान लीजिए लाइन ले लेता हूँ, यहाँ पे लेता हूँ लाइन और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मान लीजिए enter any line, enter any line. ठीक है, ये लिख दिया मैंने और यहाँ पे जो है वेरिएबल का नेम देता हूँ मैं लाइन। अब मैं इसको रन करता हूँ। देखिए मैंने रन करा तो यहाँ पे देखिए एंटर कर देता हूँ कोई लाइन में, मैं मान लीजिए कर देता हूँ हेलो how are you, इस तरीके से मैंने लाइन एंटर कर दी। अब एंटर प्रेस करता हूँ तो देखिए फिर से हमसे लाइन बोल रहा है। क्यों बोल रहा है? क्योंकि यहाँ पर जो लूप हमारा वो फोर टाइम चल रहा है। तो यहाँ पर सेकंड लाइन एंटर कर देता हूँ, I am fine what about you, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, एंटर करता हूँ। फिर लाइन एंटर करते हैं एक और, I am also fine, फिर लाइन मांग रहा है मतलब कि हमारा फोर्थ टाइम चल गया है। तो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ एक और लाइन, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ what is going on nowadays, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। तो देखिए ये जो मैंने लाइन एंटर करी है वो उन नेम के आगे ही ऐड हो गई होंगी, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा फाइल का मोड है वो अपेंड ही है, तो उन वाले नेम के आगे ही ये लाइन हमारी ऐड हो गई होंगी। देखिए चेक करते हैं उस फाइल को, ओपन करते हैं यहाँ पे, ये रही हमारी फाइल, इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं पहले हमारे नेम आ रहे हैं और उन्हीं नेम के आगे हमने ये डेटा एंटर कर दिया है, मतलब ये लाइन हमने यहाँ पे एंटर कर दी है। तो इस तरीके से आप पूरी पूरी लाइन एंटर कर सकते हैं। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से जो आप अपनी text file को अपेंड कर सकते हैं। तो ये तो हमने डिस्कस कर लिया राइट मेथड कि राइट मेथड का यूज़ करके किस तरीके से हम text file में डेटा को एंटर कर सकते हैं। अब बात करते हैं Writelines method की कि Writelines method का यूज़ करके हम किस तरीके से फाइल में डेटा डाल सकते हैं। तो बात करते हैं Writelines method की कि इसका काम क्या होता है। देखिए तो ये जो मेथड है इसका यूज़ करते हैं हम राइट करने के लिए मल्टीपल स्ट्रिंग को फाइल में। मतलब कि मल्टीपल स्ट्रिंग्स को आपको एक बार में राइट करना है तो वो आप कर सकते हैं Writelines method की हेल्प से। तो Writelines method में जो है आपको पास करना पड़ता है इटरेबल ऑब्जेक्ट, जैसे कि लिस्ट है, टपल है, इस टाइप के जो ऑब्जेक्ट हैं वो आपको Writelines method में पास करने की रिक्वायरमेंट होती है। तो किस तरीके से करते हैं, चलिए प्रोग्राम की हेल्प से समझते हैं। यहाँ पे देखिए ये रहा प्रोग्राम। तो इस प्रोग्राम में देखिए मैंने क्या करा है, यहाँ पे जो है मैंने फाइल को ओपन करा है। कौन से मोड में ओपन करा है, राइट मोड में ओपन करा है। और हमारी फाइल का नाम क्या है, my file. और कैसी फाइल है, text file है। तो इसको ओपन मेथड की हेल्प से हमने ओपन करा है। तो फाइल ऑब्जेक्ट हमारा कहाँ आ गया है, फाइल वन वाले वेरिएबल में। जो फाइल वन के नाम से वेरिएबल है ये हमारा एक तरीके से फाइल ऑब्जेक्ट हो गया है। अब देखिए यहाँ पे जो स्टूडेंट के नाम से मैंने एक लिस्ट बनाई है और इस लिस्ट के अंदर जो है मैंने स्टूडेंट के नेम दे दिए हैं जो कि हमारे एलिमेंट्स हैं इस लिस्ट के। यहाँ पे देखिए मैंने रोहन कर दिया है, यहाँ पे सोहन कर दिया, यहाँ पे अजय कर दिया है। इस तरीके से जो है मैंने यहाँ पे नेम दे दिए हैं। और इसके बाद जो है मैंने यहाँ पे Writelines method की हेल्प से इस लिस्ट को जो है राइट कर दिया है। कहाँ पे, my file के नाम से जो text file है उसमें हमने इसको राइट कर दिया है। एंड लास्ट में जो हमने फाइल को क्लोज कर दिया है। तो इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट आपका कुछ भी नहीं आएगा। बस होगा क्या, जो हमारा डेटा है, मतलब कि जो लिस्ट है इसके अंदर जो डेटा हमने दिया है वो हमारा कहाँ पे राइट हो जाएगा, इस वाली फाइल में राइट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दिखाता हूँ, इस तरीके जो हमारी फाइल है my file dot T X T, इसके अंदर हमारा डेटा आ जाएगा। क्या क्या नेम आएंगे, रोहन आ जाएगा, सोहन आ जाएगा और अजय इस तरीके से आ जाएगा। मतलब कि यहाँ पे जो एलिमेंट्स हैं वो हमारे इस तरीके से राइट हो जाएंगे। तो ये एडवांटेज है Writelines method का। इसका काम यही होता है कि मल्टीपल लाइंस को आप एक ही बार में राइट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो हमारी मल्टीपल लाइंस एक बार में राइट हो गई हैं। अब हो सकता है यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा हो कि यहाँ पे जो लिस्ट है हमारी उसके एलिमेंट इस तरीके से दे रखे हैं, तो यहाँ पे मल्टीपल लाइन में क्यों आ रहा है। तो यहाँ पे इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे देखिए जो भी एलिमेंट एंटर करे हैं मैंने उसके बाद में बैकवर्ड स्लैश एन लगा दिया है, मतलब कि जो एलिमेंट है वो सब नेक्स्ट लाइन में ऐड किए हुए हैं। तो इसीलिए जब हमने Writelines method के अंदर स्टूडेंट को पास कराया, मतलब लिस्ट को पास कराया, तो यहाँ पे ये मेथड क्या कर रहा है, एक एक लाइन को यहाँ पे राइट करता जा रहा है। तो चलिए हम इसको प्रैक्टिकली भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे करते हैं, तो वहाँ से मैंने कोड कॉपी कर लिया है, मैं पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए मेरा कोड यहाँ पे आ गया है। अब जो है मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ। देखिए मैं रन कर देता हूँ, तो यहाँ पे देखिए हमारा प्रोग्राम रन हो गया है और आउटपुट में कुछ भी नहीं आया है। मतलब कि जो हमारी लिस्ट थी वो राइट हो चुकी है, इसके जो एलिमेंट थे वो हमारे फाइल में राइट हो चुके हैं। तो हमारी फाइल का नाम क्या है, my file. चलिए चेक कर लेते हैं, यहाँ ओपन करते हैं, चेक करते हैं my file. ये रही देखिए my file, इसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए वो डेटा हमारा आ गया है, जो लिस्ट के एलिमेंट्स थे वो हमारे यहाँ पे ऐड हो गए हैं। अब अगर आप चाहें तो इसको बिना लिस्ट के भी कर सकते हैं। तो अगर मैं इसको बिना लिस्ट के करना चाहता हूँ तो मैं कैसे करूँगा, देखिए मैं इस वाले पार्ट को कमेंट कर देता हूँ और यहाँ पे जो है मैं पास कर दूंगा एक स्ट्रिंग। मैं कर देता हूँ यहाँ पे पास स्ट्रिंग। देखिए मैं कर देता हूँ, मान लीजिए hello welcome to Python programming. इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक स्ट्रिंग पास कर दी है। अब देखिए मैं इसको रन करता हूँ तो ये जो स्ट्रिंग हमारी उस फाइल में राइट हो जाएगी। देखिए फाइल को ओपन करके दिखाता हूँ।
ये रही फाइल, इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से लाइन ऐड हो गई है। अब अगर हम चाहें मल्टीपल लाइन को ऐड करना तो किस तरीके से करेंगे, देखिए यहाँ पे क्या करूँगा मैं, मल्टीपल लाइन को ऐड करने के लिए बैक स्लैश एन लगा दूंगा। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं चाहता हूँ पहली वाली लाइन को यहाँ तक रखना, तो मैं कर दूंगा यहाँ पे बैक स्लैश एन। इसके बाद मैं चाहता हूँ नेक्स्ट लाइन जो है वो यहाँ तक आए, मतलब कि ये जो हमारी सेकंड लाइन रहे, तो यहाँ पे बैक स्लैश एन कर दिया। तो यहाँ पे देखिए हमारी थ्री लाइन्स ऐड हो जाएंगी, मतलब पहली लाइन आएगी हेलो welcome, second आएगी टू Python और थर्ड आएगी प्रोग्रामिंग। इस तरीके से थ्री लाइन वहाँ पे ऐड हो जाएंगी। ये Writelines method क्या करेगा, थ्री लाइन्स को वहाँ पे ऐड कर देगा, क्योंकि इसे पता है कि बैक स्लैश एन से यहाँ पे एक लाइन एंड हो रही है, इसके बाद में दूसरी लाइन एंड हो रही है, फिर आपके यहाँ से थ्री लाइन स्टार्ट हो रही है। तो ये टोटल थ्री लाइन्स को वहाँ पे ऐड कर देगा। देखिए मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ, पहले मैं इसको रन कर देता हूँ। ये देखिए रन हो गया। अब जो है मैं उसको ओपन करता हूँ, फाइल को ओपन कर लेता हूँ इसको। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं थ्री लाइन्स आ रही हैं। पहली लाइन में आ रहा है हेलो welcome, second में आ रहा है टू Python और थर्ड में आ रहा है प्रोग्रामिंग। तो इस तरीके से यहाँ पे बैकस्लैश एन की हेल्प से हमने क्या करा, थ्री लाइन्स को ऐड कर दिया। मतलब कि Writelines method जो है वो मल्टीपल लाइन को ऐड कर रहा है। अब अगर आप सोचें कि यहाँ पे आप मल्टीपल आर्ग्यूमेंट दे पाएंगे तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे आप मल्टीपल आर्ग्यूमेंट नहीं दे सकते। देखिए यहाँ पे मैंने पूरी एक स्ट्रिंग डिफाइन करी है, इसी स्ट्रिंग को मैंने मल्टीपल लाइन में डिवाइड कर दिया है। अगर आप इसको ऐसे करने की कोशिश करेंगे, मान लीजिए आप करना चाहते हैं इस तरीके से, एक स्ट्रिंग आपने ये बना ली और इसके बाद में कॉमा लगा के आप चाहते हैं कि ये वाली जो है पूरी एक स्ट्रिंग बन जाए। मान लीजिए इस टाइप से जो है आप चाहते हैं कि दो लाइन आपकी ऐड हो जाए, तो इस तरीके से आप नहीं कर सकते। देखिए यहाँ पे जो है एरर देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे मिल रहा है एरर, क्या लिख के आ रहा है, Writelines जो मेथड है वो आपका एक ही आर्ग्यूमेंट को लेता है, आपने दो आर्ग्यूमेंट दे दिए, तो यहाँ पे दो आर्ग्यूमेंट्स आप नहीं दे सकते। इसीलिए हमने क्या करा था, यहाँ पे जो मल्टीपल स्ट्रिंग्स थी उनको लिस्ट की फॉर्म में रख दिया था। तो लिस्ट जो है वो हमारी एक ही आर्ग्यूमेंट मानी जाएगी। यहाँ पे अगर हम लिस्ट को रखते हैं तो एक ही आर्ग्यूमेंट मानी जाएगी, इसीलिए इस तरीके से हमने करा था। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप Writelines method का यूज़ करके डेटा को राइट कर सकते हैं text file में। अब अगर आप चाहें तो इस मेथड की हेल्प से भी यूजर से इनपुट ले सकते हैं। किस तरीके से लेंगे देखिए, यहाँ पे देखिए मैंने फाइल को राइट मोड में ओपन कर लिया है और फाइल का नेम क्या है, स्टूडेंट डॉट टी एक्स टी। इस फाइल को जो है मैं राइट मोड में ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे फाइल ऑब्जेक्ट का नेम क्या है, फाइल टू। तो इस तरीके से जो है मैं यहाँ पे इस फाइल को ओपन कर रहा हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पे एक ब्लैंक लिस्ट क्रिएट कर ली है और उसके बाद में यहाँ पे मैंने लगा दिया है फॉर लूप, और फॉर लूप में मैंने रेंज क्या दी है, मैंने दी है फाइव, मतलब जीरो कॉमा फोर। ये जो हमारी इस लूप की रेंज बनेगी। तो आई वाले वेरिएबल के पास में पहले जीरो जाएगा, फिर वन जाएगा, फिर टू जाएगा, फिर थ्री जाएगा, फिर फोर जाएगा। तो इस तरीके से हमारा जो लूप है टोटल फाइव टाइम चल जाएगा। ये लूप हमारा फाइव टाइम चल जाएगा। तो इसके अंदर का जो कोड है वो भी हमारा क्या होगा, फाइव टाइम चलेगा। तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, जब फर्स्ट टाइम ये लूप चलेगा तो यहाँ पे यूजर से स्टूडेंट का नेम एंटर करने के लिए बोला जाएगा और जो नेम एंटर करेगा यूजर वो कहाँ चला जाएगा, नेम वाले वेरिएबल में चला जाएगा। और नेम वाले वेरिएबल में जो भी नेम एंटर करेगा यूजर उसको मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे देखिए अपेंड कर रहा हूँ किसमें, लिस्ट वन में। जो ब्लैंक लिस्ट मैंने यहाँ पे रखी थी, एम्प्टी लिस्ट रखी थी, उसमें मैं अपेंड कर रहा हूँ। तो क्या होगा, यहाँ पे पहली बार में क्या चला जाएगा, लिस्ट वन में जो लिस्ट वन होगी हमारी उसमें क्या चला जाएगा, उसमें चला जाएगा हमारा यहाँ पे जो भी नेम एंटर करेगा वो हमारा लिस्ट वन में चला जाएगा। इसके बाद में ये लूप सेकंड टाइम चलेगा तो इसी तरीके से सेकंड नेम एंटर कर देगा और वो क्या होगा, उसी लिस्ट में आगे ऐड हो जाएगा। थर्ड टाइम चलेगा तो थर्ड ऐड हो जाएगा, फोर्थ टाइम चलेगा तो फोर्थ ऐड हो जाएगा और फिफ्थ टाइम चलेगा तो फिफ्थ नेम ऐड हो जाएगा। इस तरीके जो है लिस्ट वन के पास में टोटल फाइव एलिमेंट्स आ जाएंगे, मतलब कि फाइव स्टूडेंट्स के नेम यहाँ पे ऐड हो जाएंगे, क्योंकि हर बार में हम क्या कर रहे हैं, लिस्ट को अपेंड कर रहे हैं अपेंड मेथड की हेल्प से। ये चीज़ आपको ऑलरेडी पता होगी कि किस तरीके से हम लिस्ट को अपेंड करते हैं, मैंने लिस्ट में इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि जो बेसिक कॉन्सेप्ट है पहले उनको क्लियर कर लें, क्योंकि अगर आप बीच में से वीडियो देखना स्टार्ट करते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा। जिस बच्चे को पता नहीं होगा कि लिस्ट को किस तरीके से अपेंड करते हैं तो वो यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएगा। जिसने लिस्ट को ही अच्छे से नहीं पढ़ा है तो वो यहाँ पे इसको अच्छे से नहीं कर पाएगा, या फिर लूप का कॉन्सेप्ट जिसका क्लियर नहीं होगा तो वो यहाँ पे अटक जाएगा, उसको समझ में ही नहीं आएगा कि यहाँ पे चीज़ें किस तरीके से हो रही हैं। तो इसीलिए जो बेसिक कॉन्सेप्ट है पहले उनको क्लियर कर लें, चाहे वो लिस्ट के हों, चाहे टपल के हों, चाहे लूप के हों, ये सारे कॉन्सेप्ट आप लोग पहले क्लियर कर लीजिए। मैंने सारे बेसिक कॉन्सेप्ट जो हैं वो चैप्टर वन और चैप्टर टू में कंप्लीट कर दिए हैं। तो अगर आप लोगों ने चैप्टर वन और चैप्टर टू के सारे वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको देख लीजिए, आगे आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सिंपली यहाँ पे हमारी लिस्ट अपेंड होती चली जा रही है और उसके बाद में जो भी हमारी यहाँ पे फाइनल लिस्ट बनेगी उसको हमने क्या कर दिया, यहाँ पे राइट कर दिया, किसकी हेल्प से, Writelines method की हेल्प से। यहाँ पे देखिए Writelines method में मैंने लिख दिया लिस्ट वन को, तो लिस्ट वन के जितने भी एलिमेंट होंगे वो हमारे राइट हो जाएंगे, मतलब कि मल्टीपल लाइन में वो ऐड होंगे। क्यों होंगे मल्टीपल लाइन में, क्योंकि यहाँ पे देखिए जब मैं लिस्ट को अपेंड कर रहा हूँ तो साथ में मैंने यहाँ पे बैकवर्ड स्लैश एन को भी ऐड करा है, मतलब कि लिस्ट में जो एलिमेंट जाएगा उसके साथ साथ वहाँ पे क्या चीज़ ऐड होगी, बैक स्लैश एन भी ऐड होगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने प्लस कर दिया है तो उस एलिमेंट के साथ में वहाँ पे बैक स्लैश एन भी ऐड हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे हमारा जो Writelines method है वो क्या करेगा, जो मल्टीपल लाइन्स है उनको राइट कर देगा, जो भी लिस्ट के एलिमेंट्स हैं उनको मल्टीपल लाइन में राइट कर देगा। चलिए इसका आउटपुट देख लेते हैं कि ये प्रोग्राम रन होगा तो आउटपुट क्या आएगा। देखिए इस तरीके से आउटपुट आएगा। फर्स्ट टाइम में हम एंटर कर देंगे नेहा, सेकंड टाइम कर देंगे सचिन, फिर मान लीजिए कर दिया विवेक, आदित्य कर दिया एंड मोहन कर दिया। इस तरीके से मैंने यहाँ पे फाइव नेम एंटर कर दिए, मतलब कि जो लूप हमारा फाइव टाइम चला तो हमने यहाँ पे फाइव नेम एंटर कर दिए। और ये पांचों नेम कहाँ चले जाएंगे, ये चले जाएंगे हमारे लिस्ट वन के अंदर, मतलब कि हमारी लिस्ट बन जाएगी। देखिए किस तरीके से आएगा लिस्ट में, मैं यहाँ पे लिस्ट का नेम लिख देता हूँ, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे लिस्ट वन इक्वल, पहला एलिमेंट आ रहा है नेहा, तो नेहा आ जाएगा यहाँ पे, नेहा आएगा डबल कोट में क्योंकि ये हमारा स्ट्रिंग टाइप का डेटा है, नेहा लिख दिया। और नेहा के साथ में रहेगा हमारा बैकस्लैश एन, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा बैकस्लैश एन भी जा रहा है। यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं बैकस्लैश एन जो है वो प्लस हो रहा है, तो यहाँ पे लिस्ट के हर एलिमेंट के साथ में बैकस्लैश एन रहेगा। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा बैकस्लैश एन, यहाँ रहेगा हमारा बैकस्लैश एन, इस तरीके से रहेगा। इसके बाद में सेकंड एलिमेंट हमारा सचिन, तो सचिन लिख देंगे, Sachin and backslash N रहेगा। इसके बाद में है विवेक, बैकस्लैश एन रहेगा। इसके बाद आदित्य आएगा, यहाँ पे भी बैकस्लैश एन रहेगा। इसके बाद आएगा मोहन और यहाँ पे भी बैकस्लैश एन रहेगा। इस तरीके से जो हमारे लिस्ट के एलिमेंट बन जाएंगे। यहाँ पे देखिए हमारी जो लिस्ट है अपेंड होने के बाद में ऐसी बन जाएगी। तो इस तरीके से जब लिस्ट बन जाएगी तो यहाँ पे हमने क्या करा है, Writelines करा है। तो Writelines method क्या करेगा, यहाँ पे क्या करेगा, मल्टीपल लाइंस को ऐड कर देगा। कहाँ पे, फाइल में। जो स्टूडेंट टू नाम से फाइल है इसके अंदर मल्टीपल लाइन को राइट कर देगा, क्योंकि यहाँ पे बैकस्लैश एन है तो ये सब क्या है, एक तरीके से लाइन है, तो यहाँ से एक एक लाइन को उठाएगा और वहाँ पे राइट करते हुए चला जाएगा। तो स्टूडेंट टू वाली फाइल में डेटा क्या आ जाएगा, इस तरीके से हमारा डेटा आ जाएगा। यहाँ पे देखिए नेहा, सचिन, विवेक, आदित्य एंड मोहन, इस तरीके से डिस्प्ले हो जाएगा। तो चलिए इसको प्रैक्टिकली भी करके देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे करते हैं, तो उस कोड को मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए मैंने पेस्ट कर दिया। अब जो है मैं इसको रन करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे हमें एरर देखने को मिल रहा है, ये बोल रहा है आपने इनवैलिड करेक्टर यूज़ करा है। तो यहाँ पे जो है ये डबल कोड गलत तरीके से लग गए हैं, इसको मैं सही कर लेता हूँ। ठीक है, अब हमने सही कर लिए हैं। अब मैं इसको रन करता हूँ अगेन। तो यहाँ पे देखिए हमसे बोल रहा है enter the name of student. तो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, मान लीजिए कर देता हूँ मोहन, यहाँ कर देता हूँ सोहन, यहाँ कर देता हूँ रोहन, यहाँ कर देता हूँ अजय और यहाँ कर देता हूँ मान लीजिए विजय। तो जितने भी नेम एंटर करे हैं मैंने वो हमारे फाइल में राइट हो गए होंगे। देखिए फाइल को ओपन करते हैं, तो फाइल किस नेम से है, स्टूडेंट टू के नेम से है। ओपन करते हैं, यहाँ पे चेक करते हैं स्टूडेंट टू को, ये रही हमारी फाइल, ओपन कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे देखिए जो नेम एंटर कर रहे थे वो आ गए हैं। अब यहाँ पे अगर आप चाहें तो पूरी पूरी लाइन टाइप कर सकते हैं, जो कि हम ऑलरेडी करके देख चुके हैं। तो I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से यहाँ पे जो डेटा एंटर करा है वो लिस्ट में जा रहा है और लिस्ट से जो हमारा text file में राइट हो रहा है। देखिए अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, यहाँ पे अगर मैं करूँ प्रिंट, मैं मान लीजिए यहाँ पे लिस्ट को प्रिंट कर देता हूँ तो आपको पूरी लिस्ट देखने को मिलेगी। देखिए मैं करता हूँ लिस्ट को प्रिंट, लिस्ट वन, यहाँ पे जो है मैं लिस्ट वन को प्रिंट कर देता हूँ इस लूप से बाहर। अब जो है मैं इसको रन करता हूँ, देखिए रन करता हूँ तो यहाँ पे जो है मैं एंटर करता हूँ डेटा, मान लीजिए कर देता हूँ मोहन, रोहन, सोहन, अजय, विजय, ये एंटर मैंने कर दिया। तो यहाँ पे देखिए हमें लिस्ट देखने को मिल रही है, मतलब कि जो डेटा हमारा लिस्ट में इस तरीके से ऐड हो गया है। आप लोग चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसका साइज थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। यहाँ पे आप देखिए ये लिस्ट की फॉर्म में इस तरीके से दिखाई दे रहा है और यहाँ पे देखिए जो बैकस्लैश एन है वो भी यहाँ पे हमारा ऐड हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे जो हमने प्लस कर दिया है, ये बैकस्लैश एन जो है वो प्लस कर दिया है। तो इस तरीके से जो है लिस्ट में मल्टीपल स्ट्रिंग क्रिएट हो गई है, मतलब जो लिस्ट के एलिमेंट हैं उसमें मल्टीपल स्ट्रिंग आ गई हैं और हर स्ट्रिंग के बाद में देखिए बैकवर्ड स्लैश एन लगा हुआ है, मतलब कि यहाँ पे न्यू लाइन स्टार्ट हो रही है। तो इसीलिए Writelines method जो है वो इस लिस्ट से क्या कर रहा है, एक एक लाइन को उठा रहा है और वहाँ पे फाइल में राइट करता जा रहा है। मतलब कि स्टूडेंट टू वाली फाइल में राइट कर रहा है। तो यहाँ पे जो है मल्टीपल लाइन एक तरीके से ये हमारी है, तो इन्हीं लाइन को जो है वहाँ पे वो राइट कर रहा है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे नेम की जगह कुछ और स्ट्रिंग भी टाइप कर सकते हैं, मतलब कि लॉन्ग स्ट्रिंग टाइप कर सकते हैं, वो वहाँ पे आपकी राइट हो जाएगी। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से Writelines method की हेल्प से आप text file में डेटा को राइट कर सकते हैं। तो अब जो हमने डिस्कस कर लिया कि किस तरीके से हम text file को राइट कर सकते हैं, मतलब कि text file में किस तरीके से हम python प्रोग्राम की हेल्प से डेटा को राइट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा कि किस तरीके से हम राइट मेथड का यूज़ करके डेटा को राइट कर सकते हैं और किस तरीके से जो हम Writelines method का यूज़ करके डेटा को राइट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि किस तरीके से हम text file से डेटा को रीड कर सकते हैं, कि अगर हमारे पास में कोई text file है जिसके अंदर ऑलरेडी डेटा है और उससे हमें रीड करना हो तो वो हम किस तरीके से करेंगे python प्रोग्राम में। तो स्टूडेंट इसको डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं क्योंकि वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो चुकी है। नेक्स्ट वीडियो हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे, मतलब कि जो पार्ट थ्री होगा उसको यहीं से कंटिन्यू करेंगे। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.